बूर्ट मॉर्णिंग एप्रिवर्ट मैं चित्रा आज आपका नौबार दिस प्रागार में स्वागत करती हूं आज हम क्लास 11 पा चैप्टर 2.2 पढ़ेंगे जिसके साइज है 2.3 जिसमें हम फंक्शन के बारे में पढ़ेंगे जिसको कहते हैं कि कोई सब्सक्राइब ने कि इसको कहते हैं का सब्सक्राइब सब्सक्राइब इसेट ए ладноतबोन फंक्श्न वें स्परहने में प्राइट आजाए बिलेक्सेज कॉड़न में चाहिए ग्ले नेकिंद конфशन कब कहला जाल गया उसके जो सेट एक सेट एक है उसके सारे एलेमेंट जो है उनकी वन वन मैपिंग हो जिसे इसकी माल लिया एबी सी डी यह सेट ए और ने माल लिया बी वन टू थी यह हो गया एकी एवन वी टू सी थ्री जी दिफन है या नहीं कि सब्सक्राइब अलग वें पिंग हो ली किसी की वी डू जो एपिंग नहीं होएपकिं को इसको उभलेंगे फांक्शन यहीं है और सेट देदी यहीं है विद देदी हमें बी A B C D A का 1 A का 2 B 3 C 4 D 5 ठीक है यह दे दिया अब यहांपर देखो A की इसके दोबर मैप कर रहा है 1 के साथ भी और 2 के साथ तो A क्या है यह किसका एलेमेंट है सैट A का तो सैट A के दो मैप भी हो रही है तो यह क्या होगा फॉंक्शन नहीं होगा ठीक है फॉंक्शन उसको कहते हैं जिसमें सभी फॉंक्शन जो होता है डिलेशन जो होता है एक का वो सैट A से B के पास लगता है लेकिन जो सैट A है उसकी जो मैपिंग होगी है उसका जो इमेज बनेगी सैट B के अंदर हो क्यों नहीं की है 1 ठीक है कि एवरी अलेमेंट ऑफ सैट A है वन इमेज ओनली इन सैट B ठीक है यह जो दूसरी तरिक्टे से बोल सकते हैं कि एप जो है वो रिलेशन है प्रों अनोन इम्पर्थी सैट A to नोन इम्पर्थी सैट B such that the domain of F is A and the no two biscuit-coded pair in F have the same first element जो माजब यह के जो F relation है वो कहा देता हो रहा है नोन इम्पर्थी सैट A से B A और B क्या है नोन इम्पर्थी सैट ठीक है नोन इम्पर्थी सैट A जो domain कि इसको बोलते हैं जो mapping बना रहा हूं A से B के अंदर A B A B C वाँ गया 1 2 3 यह बना रहा है तो यह A के है जो element mapping बना रहा है जो मालब प्री image है वी की जो वो क्या होगी हमारे domain यानि कि जो A है वो domain इसके बराबर होगया A के ठीक है किसी भी domain के element की दो element नहीं होगी जैसे की A B C 1 2 A की 2 B की 2 C की भी 2 Sorry B की भी 1 यहां पर B जो है उसकी क्या है एक image 1 है एक image 2 है तो B की दो image बन रही है वो क्या बन रही है दो बन रही है तो यह हमारा node function होगा function तब कलाएगा जब domain के परतेक element की A की image बने B में सेट में इसको function को हम ऐसे भी दिख सकते है F of A is equal to B जो यह F of A है यह किसके बराबर होता है पाई की बराबर ठीक है यहां पर B है यह B क्या का जाता है कि B है वो क्या किला जाता है image of A under F जो B है वो किसकी image है A की under F ठीक है और A क्या कह सकते हैं A क्या है F of A is equal to B तो A क्या हुआ अप्री image of B under F ठीक है हम चलते आगे आगे में एक एक जामपल दिया गया है एक्जामपल है कि कोई हमने लेट कर लिया N है सेट लेटरल लंबर पाया है ठीक है हमने लेट किया है सेट और नाचूरल लंबर ठीक है रिलेशन बता रहे हैं रिलेशन कैसे है इसमें र है वो नेचुरल लंबर में रिलेशन कैसे नहीं हमने रिपान किया यहां पर एक्सकों मावाई ऑय इसमें के अविक है जो यह एक्सकों में बलॉग कर रहे है इस सेट में नाचूरल लंबर में रहेए बर्ताय दो सब्सक्राइम हार तो इससे हम देखेंगे यह हमारा माल लिया A यह हमारा माल लिया B क्योंकि रिलेशन क्या है N जे N में तो इस N को में नाम देदिया A और इस N को नाम देदिया B ठीक है इस कहले में डेदिया A, B, C, D, E, सोरी नैचुरल लमबर ले ले हमें तो हम नैचुरल लमबर लेंगे 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 एट, 9, 10, 11, 12, 6 तो हमारी जो रियल नमबर लेंगे कहले है यह फोली पिट करेंगे तो क्या एक दाल जाएगे तो मुद्लिभी फॉर्टी चिह नहीं तो डोमेन क्या हो गया डोमेन इसके सारे इसके बरापर हो गया एक है ठीक है और रेंज क्या हो गया रेंज देखो यहापर क्या रही है 2,4,6,8,10,12 यानि की इवन नमबर तो रेंज क्या हो गई इवन नमबर यहापर हम इसको क्या से लिए सकते हैं तो डोमेन इसके पर हो गया तो कोड़ोमेन क्या हो गया कोडो में इसके वरापर हो गया एंड के यह में डिफाइन करना था नेक्स एक्जांबल दे रहा किये इमें रिलेशन दे रखें यह पर यह पहला रिलेशन दूसरा रिलेशन ठीक है इसमें प्रूव करना है कि यह फंक्षन है या नहीं यह बताना है पढ़की तो देखो फंक्षनकी डेपिनेशन क्या होती है फंक्षन क्या होगे फंक्षन होगा सेट ए से बी में ठीक है a की इमेज ओनली वन इमेज इन सेट बी यह एगी कि सेट एक ही इमेज होगी सेट बी में तो देखो यहाँ पर रेते पहला यह है मारा सेट ठीक है ए है और यह हमारा सेट भी है तो जो हम मैपिंग करते हैं एसे पी में जैसे हमने माले यह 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 वन टू लिया एक वन बी टू इसको इसे लिखते हैं तो जो इसका फर्लेमेंट होता है इसका होता है सेट एक यह वह भी सेट आइक हो और यह सेकेंड एक रिख यह इसके लिखते है। तो हमने लिख दिखता ऐसी तू पॉन दे रक था चेना कि टू किसे का एलेमेंट होता सैट एक और बी का बन की वह दे रहता है थ्री सैट का है भी एक करना दो पोर गिसे एक और बी का तू तो मैं पर देखें रखिए की उइमेज बन देडिख आए कि सबकी एके की में कुने किसी की भी दो इमेल इनने भड़ रही है तो यह हमारा क्या होगा फॉर्चन है ठीक है अब हम चलतें नेक्स्ट में नेक्स्ट देखो यह अमने सेट के लिए यह अब बी ठीक है यह पहला तुटू तो टू एका अलेमेट्ट और टू यह बिकर यह को थो एका एलेमेंट और फॉर का एलेमेंट तो यहां देको टू की में तू में तू की में पॉर में पॉर की फॉर अब यहां देखो कि 2 है उसकी सps propagator갈 में रख्था है उसकी कित्व ने बन रहे है दो एक रंदिशन कहती है conta की की सपने नो इसेस्थ विल्ड की में एक ही होनी चाहिए हरा अए ऑछ को आ नThen to say क्यों को सिस्ट करना री कि हमारा function नहीं है थर्ड पर चलेंगे थर्ड देखो थर्ड के लिए अब ये सैट A माल देते है ये सैट B माल देते है ठीक है 1, 2 1 A में आ देगा 2 B में 2, 3 2, 3 3, 4 4, 5 5, 5, 6 6, 7 देखो सब के की में देखो सब के की में जोड़े किसी भी सैट A कि किसी भी एलेमेट की दो इसे नहीं है तो यह हमारा क्या होगा फॉंक्षन इस ए फॉंक्षन तो हम इसको फॉंक्षन भोल सकते है अब आप नेश्यूशन पर जलते है पर डेफिनेशन है डेफिनेशन में क्या बोला है कि एक फॉंक्षन हैगा जो क्या होगा आइदर आर और बानोबिट सबसेट एज इस से इस काल रियल वैलेव फॉंक्षन कि कोई फॉंक्षन है सेट आर में ठीक है और या फिर सब्सेट में होगे तो जो इसकी आर्गी या फिर यू की जो रेंज होगी उसको हम क्या काएंगे रियल वैलू फॉंक्शन ठीक है आगे इसने बोलाएं कि जो सेट यह तो होगे कि सेट आर्गी और यू की जो इम रेंज होगी उसको हम बोलेंगे रियल वैल फॉंक्शन इसी तरह किसा हम बोलेंगे इस सेट आर और उसका सबसेट जो इठा यू उनकी डोमेन को हम क्या कहेंगे रियल फॉंक्शन ठीक है set आर और यू की रेंज को हम बोलेंगे रियल वैलु फॉंक्शन और डोमेन को हम बोलेंगे रियल फॉंक्शन ठीक है हम करते क्योंशन एक्जाम्पल लेगा कि कोई सेट है एंड किसके बराबर है नेचुरल नंबर नेचुरल नंबर जिसको बोखते हम सोन ऐसी चलते जाएगा ठीक है आगे इसने बोला है इसको बोला था रेंज को कैसे डिफाइंड करी गई है एफ सेट एंड से एंड से एंड से फॉंशन डिफाइंड किया गया और एफ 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 हैगा क्या नेचे बराबर हैं वारे पास टूए क्लस वन तो हमें एक्स की भेजू गीराया नकार रखेगी एक्स हमें वन टू थो फूर 5 6 7 यहीं निका अलिए जब यहां एक्स की वेलू पूट करेंगे तो वाइक की वेजू आजेगे यह रिख यह वद रखे एक्स के वाइक् 1 is equal to 3 तो हम या ले सकते हैं 3 F of 2 की निकालेगे F of 2 की निकालेगे तो क्या है ये 2.2 2.2 plus 1 4 plus 1 इतनी है 5 तो हम या 5 लिख देंगे F of 3 F of 3 क्या है 2.3 plus 1 2.3 जा 6 plus 1 7 F of 4 F of 4 2 into my 4 plus 1 इतनी है 8 plus 1 9 F of 5 2 into my 5 plus 1 10 plus 1 या 11 ठीक है F of 6 2 into my 6 plus 1 12 plus 1 यानिकी 30 यानिकी 30 F of 7 2 into my 7 plus 1 14 plus 1 यानिकी 50 ठीक है यहार F of X की values आ गई कितने पर X की जो given values थी उनकी पर ठीक है आप जलते हैं नेक्स जोज़ें तरह उसे पहले हम पढ़ेंगे कुछ functions और उनकी graphs तो पहला function तुमें दे रखा है identity functions पहला function अभी दे रखा है identity function identity function कैसे define कर रखा है कि कोई set R है वो किसका बना हुआ है real number real number में क्या और तर माइनस infinity से infinity तब जिसके बीच में क्या आजरता है सारे के सारे rational number यानि कि PY क्या होगी पॉंग और irrational number ठीक है इसको बोलते हैं real number ठीक है आगे से कैसे define क्या गया है real value function को यानि कि range को f सज़ेट R से आज ये f जो सबर रिलेक्शन है वो R से R में पढ़ा गया है लेकिन f of x जो दे दिया y किसके बार बोलता है y is equal to f of x और f x किसके दे दिया बार बार x के और जो ये x है वो belong कर रहा है R में तो इस function को क्या कहें identity function कि कोई set R है real number set है R ठीक है तो जो उसका relation होगा f function का relation होगा वो R से R में define क्या गया है कैसे define के गया उसको y is equal to f of x और f of x इसके बराबर है x के और ये x बिलों कर रहा है real number R में ठीक है तो इस function को हम कहते है identity function इसके domain and range क्या होगी है ये हमारा R है ये अवी हमारा R है ठीक है इसमें क्या हो minus 2, minus 3 by 2, minus 1, 0, 1, 2 son, minus 3 by 2, minus 1, minus 0 sorry, 0, 1, 2 उसके सबकी image बनेगी किसी ना किसी से ठीक है सबकी जब image बनेगी ये क्या होगा हमारा domain तो R हमारा इसके बराबर होगा domain के इधर भी सबकी pre image बन रही है तो याने की R हमारा range भी होगा और set जो B देखते हैं ये वाला set उसको हम क्या कहते है codomain तो ये codomain के बराबर भी आगे ठीक है और जो इनका graph बनेगा उसका बनेगा straight line का ठीक है और ये pass कहां से हो रहा है origin 00 से ठीक है next function पढ़ते हम constant function define क्या गया constant function f r से r में कैसे क्या गया है y is equal to f of x c identity में हमने लिया था f of x is equal to x लेकिन हम constant में चाने कि f of x is equal to c और ये f of x किसके बराबर होता है y के ठीक है तो जब y constant हो गया तो y की कोई value नहीं होगी तो इसके क्या हो जाएगी ये straight line हो जाएगी ठीक है constant हो गई ये link कि कोई भी y की value f हमने ये constant ले लिया मालब तो ले लिया तो किदने पर बनेगी इस नहीं इस टूप पर बनेगी इस एदी line तो इसको बोलते हैं constant ठीक है domain क्या होगा domain क्या होगा a के सारे elements की email बनती है उनको domain बोलते है domain या पर a क्या है r domain क्या होगा r और real number क्या होता है ना sorry range क्या होता है जो y की value आती है या फिर हम कह सकते जो pre-image बनती है a की तो a की pre-image क्या होगा y की इसके बराबर अबारा c के बराबर range के आप या हमाट पास c ठीक है अब हम जलते हैं next function की तरफ next function है polynomial function उसको define किया गया है कोई function है उसको r से r में define किया गया है उसको polynomial function का पक कहते है जब x के सारे elements r में belong करे और f of x कैसे define करता है ऐसे f of x कैसे लिखते है a node plus a1 x plus a2 x square plus son non a n x n ठीक है जहां पर n जो होते हैं वो क्या होते हैं इंटीजर होते हैं यह कि नो नेगेटिव नो नेगेटिव ठीक है और जो यह ए नो एवन सोन एन लिए इस मिप्रों करेंगे आर में ठीक है रेकोपेक्स को हम क्या बोलते हैं यह इस फॉंक्शन क्या बोलेंगे पोलिनोम्य फॉंक्शन टीक है यह एक्सकी टीक मायुश क्यूस क्या प्लस टू यह क्या होंक्ता है एक्सकी क्यूप एक्सकेर यह किसमें आते हैं कि इसमें नो नेगेटिव इंटीजर क्या है ठीक है और आवन अनौट यह यहां त रिखा है यानि कि a3 की value 1, a2 की value minus 1 और a0 की value 2 तो इस condition को satisfy कर रहा है, इस equation satisfy कर रहे है function तो यही क्या होगया, polynomial function अब हम देखते rational function, rational function, rational को क्या हो देखते हैं P upon में क्या होता rational, जहां पर क्या होता, 0 की बराबर नहीं होता इसी दरी के से function बोला हैं तो function क्या कर रहा है, आप वो में gx, जहां पर gx क्या होगा, not equal to 0 तो इस function को क्या कर रहे हैं गया, present function और आपको फैक से जी एक्स के रहे, polynomial function है, ठीक है next, modulus function, modulus function क्या है, r से r में define क्या गया है, कैसे क्या है, f of x, x का mode अब हम देखेंगे, जो x का mode है, उसको हम क्या लिख सकते हैं, x positive का हो, जहां वो greater than, equal to होगा, 0 के, और less than होगा, तो क्या है, minus x here होता है, ठीक है, तो इसी तरीके से function divide होगी है, f of x किसके बराबर x मोड के, तो यह लिख पूट करेंगे आपकर, तो क्या आएगा, x, x greater than, equal to 0, minus x, x less than 0, ठीक है, तो हम देखेंगे, जो यह x है, यह x, यह क्या है, non negative value दे रहा है, तो अब दे रहा है, जब function क्या होगा, x के बड़ा, यह x के, ना, sorry, 0 से बड़ा, यह 0 से बराबर, तो क्या आएगी दे रहा है, जिनकी positive value, और इसको non negative value भी बूलते है, और negative value क्या आएगी, जो x less than होगा, 0 से, तो उसका हम बूलते है, negative value of a function fx, ठीक है, इसका graph कैसे बनेगा, graph जिसे हमने ले लिए, positive value आएगी, 2, 3, 2 आएगी, तो यहाँ पर आएगा, 0.4 पर यहाँ, 6, ठीक है, minus की आएगी, तो minus का 1, minus का 2, minus का 3, तो graph कैसे बनेगा, ऐसे बीजे पर, ठीक है, आगे हम चलते है, signal function में, signal function क्या होता है, कि f, वो r ते r में define कहलता है, r यहाँ गया होता है, rational number, और यह पोपेक्स क्या र जब x greater than 0 होगा, 0, जब x 0 के वराबर होगा, minus 1, जब x less than 0 के वराबर होगा, इसका graph कैसे बनेगा, यह है, यह माले लेकर 1, 2, ठीक है, minus 1, minus 2, minus 1, minus 2, 1, 2, यह हमारे y axis, यह y dash, यह x, यह x dash, ठीक है, इसने बोला है, इस greater than 0 होगा, तो x की value और मालने तो 2 है, तो क्या हैगी उसकी value, function की value क्या है, f of 2 की, 1, तो 1 यह वाला point, ठीक है, याने कि जब x की value, 1, 2 होगे, ठीक है, और function की value क्या है, 1, तो f of x किसके बरापर होता है, y के, तो y की value यह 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 1, ठीक है, तो यह point ऐसे चला जाएगा, ठीक है, x 0 है, तो 0 पे कौन सा point हैगा, यह वाला point, अब less than होगे, तो क्या हैगे, minus 1, तो minus 1 इदर की तरफ, x की जो भी value है, तो यह सी से लिग में चलती जाएगी, ठीक है, इसको बोलते है, signal function, अब हम देखते है, question, question में बोला है कि कोई function defined किया है, r से r में, कैसे लिखा उसको, y is equal to f of x, इसके बराबर f of x, x clear की, ठीक है, तो उसको बताना है, हमें जो यह table दे रख, इसको complete करने है, अग्राफिय बनाना है, x की value हमें level दे रख ही है, हमें y की निकालने है, यानिकि f of x निकालना है, x की value आप फुट करेंगे, तो f of x आदेगा, यानिकि y भी आदे, पहले x की value की हम minus 4 तो पुट करेंगे, minus 4 का whole square, यानिकि 16, minus 3 का whole square, यानिकि 9, minus 2 का whole square, पोल मैनेस तो थे यानिकी बन जीरो का जीरो बनो में जीरो ग्रुंका पोल ये अब ये फितक्त आप mitä आ conten अब मैनना थे तो चप्ष़ेज मीर्या 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 14. 16 टीके minus 2 minus 4 यह मारी हो गई y dash axis यह मारी x dash axis minus 4 minus 3 minus 2 minus 1 1 2 3 4 यह मारी हो गई x axis यह मारी हो गई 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 0 जब x की वेलू minus 4 थी तो y क्या थी वेलू 16 तो minus 4 और 16 यहाँ पर आएगा point ठीके जब x की वेलू minus 3 तो y की वेलू क्या थी 9 minus 3 और 9 यहाँ पर आएगा जब x की वेलू minus 2 थी y की वेलू 4 यहाँ पर आएगा point जब x की वेलू minus 1 थी तो Y की वेलू वन और जब 0 था था Y भी 0 तो इधर मिला देंगे इसको ठीक है जब X की वेलू वन थी तो Y की वेलू वन जब X की 2 थी Y की 4 3 थी तब 9 4 थी तब 16 ठीक है यह हमारा graph बन गया अब चलते हैं next question तरफ next वाँ हमार पास exercise equation बोला है कि जो functions दे रख हैं आपका जो relations के जो relations मने हुए functions के उनको देखना है अब बताना कि domain और range क्या है ठीक है पहले तो बताना है कि function है या नहीं है ठीक है फिर बताना है relation में कि domain और range क्या है देखो पहला यह हमारा set A है यह हमारा set B है पहला element के है 2 1 तो 2 A का element 1 का B का element 1 5 1 5 A का element 1 B का element 11 1 11 1 14 1 71 यह जिए सबकी मेंज क्या बन रही है 1 only सबकी मेंज क्या है एक इमेज है यह जिए कि set A के परते एक element की क्या है एक इमेज बन रही सब्सक्राइब इमेज बन रही हो के सब्सक्राइब इमेज के बराबर हो गया इमार पर दो मेंज आ रही रेंज किसकी प्री मेंज किसकी बन रही है बन की बन रही है न तो रेंज क्या हो गया फिंक है इसी तरी के समसे किन पार्ट की देखेंगे 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 2 की बन इमेज 4 की 2, 6 की 3, 8 की 4, 10 की 5, 12 की 6, 14 की 7 ठीक है तो डोमेन क्या हो गया सेट एक के अलेमेट जिनकी इमेज बन रही है तो डोमेन 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14 ठीक है ये डोमेन आगे रेंज जिनकी प्रीमेज बन रही होती है 2, 3, 4, 5, 6, 7 ये इसके बरापर होगे रेंज के अब चलते हैं थर्ड पाट है, थर्ड पाट है बन, 3, 4, 3, 1, 3, 1, 5, 2, 5 अब देको बन की मेंज 3 भी है बन की मेंज 5 ये टू की मेंज 5 को सब्सक्क्राइब सब्सक्राइब तरह नेग्स की तरफ नेट्स क्योंशन है इस पाइट दो में रेज बितारी है इनकी पहले पाइट्र एक पॉप एस इस इपॉप एस इस का मौड्ट एक्स का मौड्ट है सब्सक्राइब X क्या है यह आपकर हमारा real function है तो domain जिसकी बराबर होगी real के range range क्या होएगी जिसकी pre-image बनेगी तो देखो range जब X greater than होगा when X greater than 0 तो क्या आएगा negative value होएगी और X less than होगा तब भी negative value होएगी और जब X 0 होगा तब 0 आएगा तो range किसके बराबर होगे minus infinity से 0 टीक है minus infinity या infinity दे रखो तो उसके आगे क्या ज़ता है open bracket minus infinity से 0 टीक है इसके domain जिसके second part के निकाल लेगे अब जल से next question की तरफ next question दे रख़ा है किसको function है और define किया गया f of x इसके बराबर होगे 2 x minus 5 हम जो यह value दे रख़िंट की value निकालनी है functions दे रख़े जो तो f of x किसके बराबर है अब 9 f of minus 3 x के माइनस रिपूट करें निकाएगा minus 6 minus का 5 minus के 11 के बराब रहा है ठीक है अब नेक्स क्योंट की तरफ चलते है next question क्या दे रख़ा है function है T temperature degree Celsius में ठीक है और Fahrenheit में हमें यह निकाला है तो जैसे हमने पहले और function निकाला है x की value put करी है values निकाले function की वैसे हमने क्या करना है इस c के जिवें पहले 0 put करना 28 minus 10 तो यह value आ जाएगी ठीक है आप हम 4th part पर देखते हैं यहाँ पर tc की value देदी 212 ठीक है c की value find out करने है tc की ब्राबर है इसकी ब्राबर यह भी tc की ब्राबर यह भी tc तो दोनों को इसको रख सकते है 9c upon 5 plus 32 is equal to 212 ठीक है इस 32 को इदर देजे तो क्या आएगा 9c by 5 212 minus 32 इसकी ब्राबर आएगा 180 अब यह 9 by 5 पर इसको इदर देजे तो c की क्या value है 180 into 5 by 9 तो कि c की value क्या है 100 ठीक है अब देखते नेक्स क्योशन की तरफ नेक्स हमें देदिया range निकाल नहीं है इसकी फॉंक्शन स्की f of x देदिया 2-3x अब जी यह x से बुद कर रहा है belong r ने तो x belong कर रहा है r ने domain क्या हो गया r ठीक है अब ले लेते हैं कि यहाँ पर condition देर क्या x greater than 0 तो हम इसको लेकर चलते x greater than 0 हम यह यह चीए माइनस इस से माइनस से मंटिप्लाई करते है माइनस से मंटिप्लाई करते है 2-3x is less than 2 ठीक है तो यह function है उसकी value क्या होगी less than 2V आईगी ठीक है तो less than 2y तो हम कुछ भी less than 2 ले रहे हैं ठीक है तो less than 2 लेंगे उसके आईगी y की value यह y की बराबर एक function है न तो y की value क्या आईगी 2 से छोटी 2 से छोटी आएगी 2 open bracket less than sorry minus infinity से 2 यह value जाएगी इसकी ठीक है यह range हो गया यह क्या हो गया range इसी दरीजे से हम बागती दोने parts की निकाल लेंगे इसमें दे रख x square plus 2 थाम लेंगे x square greater than 0 ठीक है अगर हम x की कोई भी value लेते है ठीक है छोटी है बड़ी 2 क्या है की 0 से बड़ी ही आएगी negative में ले लो चाहे या positive में ले लो तो उसके आएगा greater than equal to 0 यह आएगा तो हम क्या लोगा देखते हैं दोनों दरफ 2 से एड का देखते हैं ठीक है तो greater than आएगी तो इसकी values का है की 2 तो भी इंक्लूट है यानि की 2 के बराबर हो तो हम क्या लगा दें की 2 क्या हो एग ए इसी तरीक्त देख ऑप ऐएस इसे इकल टो एगस ठीक है उच्ट से एकल अबसे को खिक अफ फपoben वर एक्ट इस एक cath्स को लोगो expenses ग्रिया नमबर ठीक है यह निकि रेंजक्त्राइब हो गया मारी है झाल झाल